बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। ख्वाब बैठ इन अरस में हकी दिखाया तुमको, महमत कहे ए मोमिनो, पहचान लीजो दिल मो, पहचान लीजो दिल मो। पशु पंखियों की असवारी, असवारी पशु पंखियन पर धनी करत है जब, जो जहाँ वसत है सो आए मिलत है सब, सो आए मिलत है सब, असवारी पशु पंखियन पर। अक्षरातीत धाम धनी श्री राज्य की असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्य वाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन करते आ रहे हैं, जिसमें अब तक 28वें प्रकरण तक के चौपाइयों को अध्ययन किया, चिंतन किया, श्रवण किया। अभी के इस सत्र में हम प्रारंभ करने जा रहे हैं 29वीं प्रकरण। तो यह प्रकरण में परमधाम में पशु पंखियों की असवारी, इस विषय के ऊपर विशेष ये प्रकरण में चर्चा किया गया है। जैसे इससे पूर्व प्रकरण में पशु पंखियों के इश्क स्नेह ये कहा, तो जिसमें परमधाम के वन में और जमीन में कोई तो जल के अंदर रहने वाले जीव, इन सब के अंदर धनी के प्रति कितना अधिक इश्क है और धनी की पहचान, इन सब के अंदर बल, और फिर धाम धनी श्रीराज जी महाराज इन सब के अंदर इश्क ही सिंचन करते हैं। ये सब प्रसंग चिंतन हुआ, वर्णन हुआ। अब ऐसे पशु पंखी जानवर आदि परम धाम में ये सब सवारी के साधन रूप है। तो श्रीराज जी, श्यामा जी, सखियां 25 पक्ष परम धाम के सैर के लिए वैसे रंगमहल के छठी भूमि में 6000 सुखपाल और एक तखतरवा, ये तो सवारी के लिए साधन विमान रूप है ही। इनके अलावा परमधाम के ये पशु पंखी आदि भी श्रीराज जी, श्यामा जी, सखियों के सवारी का साधन है। मन चाहे श्रीराज जी कभी सुखपाल में, कभी तखतरवा में, कभी तो अलग अलग जाति के पशु पंखियों में सवार होकर अपनी सखियों के साथ में 25 पक्ष परमधाम का सैर करते हैं, भ्रमण करते हैं, अलग अलग जगह में अलग अलग प्रकार की लीला विहार करते हैं। तो ये सवारी का साधन असवारी रूप पशु पंखियों की ये प्रसंग यहाँ पर बताया। तो चौपाई को हम प्रारंभ करते हैं। असवारी पशु पंखियन पर धनी करत है जब, जो जहां वसत है सो आए मिलत है सब। असवारी पशु पंखियन पर, पशु में हो पंखी में हो, इसके ऊपर धामधनी जब सवार होकर के सैर करने की इच्छा करते हैं, धनी करत है जब, धामधनी जब इच्छा करते हैं, चाहते हैं, तो जहाँ जहाँ भी पशु पंखी अपने अपने स्थान में बैठे हुए हैं, धामधनी की सेवा के लिए सन्मुख हाजिर हो जाते हैं। कहा जो जहाँ बसत है सो आए मिलत है सब, सब कोई आकर के धनी के सामने में मिलते हैं, हाजिर हो जाते हैं। असवारी को रूहन को जिन पर हुआ दिल, तिन आगो ही जानिया सो आए खड़े सब मिल। अब कभी धामधनी इच्छा करते हैं तो कभी तो फिर सखियां ही इच्छा करते हैं कि आज पशु अथवा पंखी, उसमें भी किस जाति के पशु पंखी के ऊपर असवारी करना है, सवार होना है। जब इस तरह से रूहें ब्रह्मप्रियाएं भी दिल में विचार करते हैं, जिन पर हुआ दिल, जिसके दिल में जैसा उत्पन्न हुआ, तीना आगो ही जानिया, वो पशु हो या पंखी, पहले ही वो बात जान लेते हैं और जानते ही सो आए खड़े सब मिल, सब मिल करके सेवा में हाजिर हो जाते हैं, सामने में आकर के खड़े हो जाते हैं।
अब कुछ जानवर पशुओं के नाम लिया है। केसरी, बाघ, चीते, हाथी और जाते कई अनेक, कहा जीन बने अंग उत्तम, सो कहाँ लो कहो विवेक। तो असवारी के लिए केसरी है, हाथी है, चीते हैं और बाघ भी है, और जाते कई अनेक, और भी कई जाति के, अनेकों जाति के हैं। और ये सब का शरीर का बनक ही कैसा है? कहा जीन बने अंग उत्तम, अंग ऐसे उत्तम है। और जिसके शरीर में ऊपर जीन, जीन मतलब वो असवार होते समय, सवार होते समय ऊपर बैठने के लिए जो सुविधा के लिए अलग सा यहाँ तो बनाना पड़ता है। जैसे घोड़ा के ऊपर सवार होना हो तो घोड़ा के यहाँ पीठ के ऊपर वो जीन लगाया जाता है ना। परंतु परम धाम के असवारी के साधन रूप इन पशु जानवरों के शरीर ही ऐसा है, वो स्वयं सिद्ध जीन बना हुआ है, उत्तम है। सो कहाँ लो कहूँ विवेक, उसको मैं विवेक से कहाँ तक वर्णन करूँ। कई विधा असवारी होत है, अब कई प्रकार से इन पशु जानवरों के ऊपर असवारी सवार होते हैं। बुजुर्ग जो जानवर, और श्रेष्ठ है ये जानवर जिसके ऊपर सवार हो रहे हैं, ये श्रेष्ठ है। जीन जुगत क्यों कहे सके, जीन जो कहा ना, जीन कहने से वो ऊपर बैठने के लिए सहज हो, वो बनाया हुआ। जैसे घोड़ा के ऊपर, हाथी के ऊपर सवार करना हो तो भी तो यहाँ तो ऐसे ही हाथी के ऊपर नहीं चढ़ सकते हैं, नहीं बैठ सकते हैं ना, तो उसके ऊपर अलग सा बनाया होता है, वो बैठने के लिए आराम सुविधा के लिए उसको जीन कहते हैं। परंतु परम धाम में वो स्वयं सिद्ध बनी बनाओ ही है। जीन जुगत क्यों कहे सके, उसकी जुक्ति को, उसकी बनक को किस तरह से कह सको, जो असल बने इन पर। देखिए तो वो बनाया हुआ नहीं है, असली रूप में वहीं पर सजा हुआ है, तो उसको मैं किस तरह से कहूँ। अब परम धाम में जैसे हम पहले से ही बार बार चर्चा करते आए, ये चौपाई कई बार सुने हुए हैं, तो ये चौपाई सामने में आ रहा है। घोड़े पर राखत है आकाश में उड़त, कमी करे ना कूदते, सुख असवारी के अतंत। देखिए घोड़ा जो है ना परम धाम के, वो भी पार राखत है, पंख लगाता है, और पंख लगा करके घोड़े आकाश में उड़त, आसमान में उड़ान भरते हैं।
तो फिर आसमान में उड़ान भरने वाले, उड़ने वाले घोड़ा तो जमीन में दौड़ नहीं सकता होगा, कूद नहीं सकता होगा, ऐसा मत सोचिए। कहते हैं कमी करे ना कूदते, कूदने में भी उनमें कोई कमी नहीं है, चाहे उड़ने में हो चाहे कूदने में हो, उतनी ही कौशलता है। सुख असवारी के अतंत, ऐसे अत्यंत बलशाली, ऐसे शोभा से युक्त ये सवारी का साधन रूप घोड़ा है। इसके ऊपर सवार होकर के धामधनी श्रीराज जी सखियां जब सैर करते हैं तो अत्यंत सुख का अनुभव करते हैं। घोड़ा स्वयं भी अत्यंत सुख का अनुभव करता है। कई विध खेल रूहन के मन वेगी जानवर, तीन पर असवारी करके चढ़त आसमान पर। घोड़ा हो या उसके अलावा अन्य भी कई जाति के जानवर, कई विध खेल रूहन के, ये रूहों के कई प्रकार के खेल के सामग्री, खिलौने, असवारी के सामग्री है। और मानवेगी जानवर, जब धामधनी श्रीराज जी श्यामा जी सखियां इन जानवरों के ऊपर सवार होते हैं, जब उड़ते हैं तो किस गति में उड़ते हैं अथवा किस गति में दौड़ते हैं? कहा मन वेगी, ये सब जानवर मन के वेग में दौड़ने वाला, मन के वेग में उड़ने वाले हैं। तीन पर असवारी करके, ऐसे मन के वेग में उड़ने वाले दौड़ने वाले जानवरों के ऊपर सवार होकर के चढ़त आसमान पर, मानो कि इतनी ऊंचाई में उड़ान भरते हैं कि आसमान में ही चढ़ रहे हो, इस तरह से उड़ते हैं, असवार करते हैं, विहार करते हैं। शोभा लेत वन में रूहें, असवार होत मिल कर, पशु पंखी दौड़े मन ज्यो, जीता जिमी बन बिगर। तो देखिए, शोभा लेत वन में रूहें, जब सखियां वन में जाते हैं इन जानवरों में सवार होकर के, असवार होता मिलकर, सब मिलकर के इन जानवरों के ऊपर असवार होते हैं। पशु पंखी दौड़े मन ज्यों, अब ये पशु हो पंखी हो, इनका दौड़, इनकी गति कैसे है? कहा मन ज्यों, मन की तरह गति में दौड़ते हैं, कूदते हैं। और कहाँ जाते हैं? जीता जिमी वन बिगर, वन बिगर की जमीन, मतलब वन बिगर की जमीन ये पहले भी आया था ना, रंगमहल के पश्चिम दिशा में जो पश्चिम का चौगान है और दूब दुलीचा है, वो भी वन बिगर की जमीन है। परंतु असवारी के लिए जब जाते हैं तो विशेष करके पश्चिम की चौगान में, वो वन बिगर की जमीन है जहाँ पर बालू ही बालू भरा हुआ है, मोती सदृश।
तो वहां पर जाकर के पशु जानवरों में सवार होकर के फिर सैर के लिए जाते हैं। तो ऐसी शोभा यहाँ बता रहे हैं। जब असवारी साहेब करे, होवे बड़ी रूह रूहे असवार, पशु पंखी सबे मिले, हर जाते फौजे न पार। तो जैसे मानो पश्चिम की चौगान में जाकर के अब इन पशु पंखी जानवरों में सवार होकर के सैर के लिए जाना हो तो सबसे पहले कौन सवार करते हैं? जब असवारी साहेब करे। साहेब प्रियतम धाम धनी श्री राज जी महाराज जब असवारी करते हैं, मतलब सवार होते हैं, साथ में होवे बड़ी रूह श्यामा जी महारानी भी असवार करते हैं, सवार होते हैं। फिर साथ में रूहें बारह हजार ब्रह्मप्रियाएं भी असवार सवार होते हैं। पशु पंखी सभी मिले, अब सब जाति के पशु पंखी मिल करके हर जाते फौजे न पार, इतने जाति के पशु पंखी है, हर जाति के पशु पंखी अपने अपने फौज को सजा करके धनी के साथ साथ में चल रहे हैं। ये पशु पंखियों के जाति के फौज के कोई पारवार ही नहीं है, हर जाते फौजे न पार, पार नहीं पाया जाता है, हिसाब में नहीं आता है। अब किन किन जाति के फौज हैं, कुछ नाम लेते हैं, सारा तो बताना संभव नहीं है। तो कहा कई जाते पशुअन में, अब पशु कहा, पशु के अंदर भी अलग अलग कई जाते हैं। हर जाति गिनती अपार, एक एक जाति में अपार अपार है जिसकी गिनती हो ही नहीं सकता है। यो जाते जानवरों में, अब पशु के अलग अलग जाति है, हर जाति में गिनती अपार है। फिर जानवरों को देखें तो यों इसी तरह से पशुओं की तरह ही जाते जानवरों में, जानवरों में भी कई जाति है, हर जाते नहीं शुमार। जानवरों के भी ये सारे जातियों के अगर हिसाब करना चाहे तो नहीं शुमार, वो हिसाब में आ ही नहीं सकता है। पशु पंखी जो वन में सब आवे करने दीदार, राज श्यामा जी रूहें जब कबों होवे असवार। पशु पंखी जो वन में, परमधाम के वन में रहने वाले जो जितने भी पशु पंखी है, सब आवे करने दीदार। धाम धनी प्रियतम श्री राज जी के दर्शन के लिए सब कोई उपस्थित हो जाते हैं।
राज श्यामा जी रूहें, धामधनी श्री राज जी, श्यामा जी और बारह हजार ब्रह्म प्रियाएँ जब कबू होवे असवार, जब कभी भी असवार होते हैं, मतलब जब कभी भी असवार होने की इच्छा रखते हैं तो तत्क्षण ये सब धनी के दर्शन के लिए और सेवा के लिए उपस्थित हो जाते हैं। हार फौजों बाजे बजे, हार फौजों निशान, भांत भांत रंग राखत है आप अपनी पहचान। देखिए तो परम धाम के ये पशु पंखी जानवर भी कितने समझदार है, कितने विवेकशील है, कितने चतुर है, कितने सुजान है। क्या कहा यहाँ, अलग अलग जाति के है ना, और एक एक जाति के अंदर कई अनंत जिसका गिनती ही हो नहीं सकता है, तो उनकी सबकी पहचान किस तरह से हो फिर? तो अपनी अपनी पहचान के लिए अपने अपने प्रकार की निशानी रखते हैं। तो कहा हार फौजों बाजे बजे, सब फौज अपने अपने प्रकार से अलग अलग बाजे लेकर के बाजे बजाते हुए चलते हैं। देखिए तो धामधनी राज्य श्यामा जी और सखियों को ये असवारी के साधन रूप में तो हाजिर हो ही रहे हैं, तो कई जाति के कई पशु पंखी जानवर है, कई फौज है, तो उनमें से कोई बाजा लेकर के सामने में उपस्थित होते हैं और धामधनी की जिस तरफ असवारी हो रहे हैं, सैर हो रहे हैं, साथ साथ में ये पशु पंखी जानवर सब भी बाजा बजाते हुए धनी के गुण को गाते हुए साथ साथ में चलते हैं। तो हर फौजों बाजे बजे। फिर कहा हर फौजों निशाना, हर फौजों के अलग अलग निशानी है। तो निशानी के लिए क्या रखते हैं? ध्वज रखते हैं। आसमान में उड़ान भरने के लिए हो या जमीन में चलने के लिए हो, अपने अपने फौज के अलग अलग प्रकार के ध्वज होते हैं वहां पर। ध्वज मतलब ध्वजा, तो वो ध्वजा के द्वारा ये इस जमात के हैं, इस जुत्थ के हैं, इस तरह से पहचान करने की ये निशानी है। तो हर फौजों निशान, हर फौजों के अलग अलग प्रकार की निशानी है। भांत भांत रंग राखत, अलग अलग प्रकार से अपनी अपनी पहचान कराने के लिए, जैसे वो निशानी में ध्वज कहा ना, वो ध्वज भी अलग अलग रंग के हैं, क्योंकि एक ही जाति के भी अनेकों फौज है। तो एक ही जाति के अंदर भी एक फौज के ध्वज का एक रंग, दूसरी फौज का ध्वज का दूसरा रंग, तीसरे फौज का ध्वज का तीसरा रंग, इस तरह से अलग अलग प्रकार के रंग की निशानी रख रहा है। आप अपनी पहचान, अपनी अपनी पहचान के लिए ये सब निशानी, ये सब व्यवस्था किया गया है।
यह जुआ केती कहो अलेखे विस्तार, एक जात की फौज न गिन सको, तीन हर फौजों कई सिरदार। ये जुआ केती कहूँ, इस जुआन के द्वारा ये सब मैं कहाँ तक शब्द में वर्णन करूँ। अलेखे विस्तार, ये अलेखे है जो लिखने में आ ही नहीं सकता है, और ये इतना विस्तार है जो शब्द में वर्णन करना मुश्किल है। एक जात की फौज न गिन सको, एक जाति के एक फौज की गिनती नहीं कर सकता हूँ। तीन हर फौजों कई सिरदार, उन हर फौज में कई सिरदार है, कई श्रेष्ठ श्रेष्ठ सिरदार कहने से अब एक फौज के अंदर भी देखे तो उसके सेनापति होते हैं ना, तो एक फौज में तो बहुत सारे होते हैं, और उस फौज में भी जैसे जुत्थपति कहते हैं ना, तो ऐसे ही सेनापति कहिए, जुत्थपति कहिए। जैसे परम धाम में बारह हजार ब्रह्मप्रियाएं चालीस जुत्थ में है, तो हर जुत्थ में अपने अपने जुत्थपति है कि नहीं। तो ऐसे ही जानवरों में भी अलग अलग फौज है, तो वो फौज के भी जो सिरदार है, सेनापति है, जुत्थपति है, ये अलग अलग है। तीन हर फौजों कई सिरदार, कई फौजें तीन सिरदार की, हर फौजों कई जमातदार, गिनती तीन जमात की होवे नहीं शुमार। कई फौजें तीन सिरदार की, उस एक सिरदार जो जुत्थपति होते हैं ना, अथवा सेनापति रूप में होते हैं ना, तो उसके अधीन में बहुत सारे फौज होते हैं। हर फौजों कई जमातदार, और हर फौज के जमातदार भी ये सेनापति है, सिरदार है, जो ग्रुप लीडर के नाम से यहाँ तो ऐसा शब्द प्रयोग करते हैं। तो गिनती तीन जमात की, उस जमात की गिनती होए नहीं सुमार, सुमार में हिसाब में उसका गिनती हो नहीं सकता है। यो जुदी जुदी जाते चलते दाएं बाएं मिसल, इन तमाम सबों में अति बड़ा या आगों या पिछल। देखिए धामधनी श्रीराज जी महाराज श्यामा जी सहित बारह हजार सखियों के साथ में इन पशु पंखी जानवरों के ऊपर सवार होकर के सैर के लिए जाते हैं ना, जितने अश्वार के रूप में सेवा में उपस्थित हुए हैं इतने ही पशु पंखी जानवर चलते हैं, ऐसी बात नहीं है।
वो सेवा के लिए असवार रूप में तो है ही, बाकी कई जाति के कई फौज, पशु पंखी जानवर सब, कोई धनी के आगे, कोई धनी के पीछे, कोई दाएं कोई बाएं, पूरी तरह से शोभायमान होकर के साथ साथ में चलते हैं। तो ये शोभा यहाँ बता रहे हैं, यों जुदी जुदी जाते चलते, अलग अलग जाति के ये सब अपने अपने फौज को सजा करके चल रहे हैं। दाएं बाएं मिसल, मिसल मतलब जमात, सबके अपने अपने जमात को लिए हुए दाएं बाएं, तो किसके दाएं बाएं? धामधनी श्री राज जी, श्यामा जी और रूहों की जमात के दाएं बाएं, इस तरह से अपनी अपनी जमात को लेकर के चल रहे हैं। इन तमाम सबों में अति बड़ा, इन तमाम मतलब इसकी जो व्यवस्था प्रबंध, सब प्रकार की प्रबंध किया हुआ है सबने। अब यहाँ पर कभी-कभी शोभा यात्रा निकालते हैं तो कैसे लगते हैं, अब इतना ही संकेत किया तो आपको समझ आना चाहिए। तो परम धाम में तो ऐसा नहीं होता है, सब अपनी अपनी प्रकार के व्यवस्था में, अपनी अपनी प्रकार की मर्यादा में वो तैनात रहते हैं। वहाँ किसी को कुछ कहना नहीं पड़ता है, वो तो सब राज्य के प्रेम में डूबे हुए हैं, राज्य को प्रसन्न करने के लिए ये सब कुछ करते हैं, तो वो सब के सब अनुशासित है। तो इसलिए कहा इन तमाम सबों में अति बड़ा व्यवस्था प्रबंध सब में एकदम व्यवस्थित है। या आगो या पिछला, देखिए तो ऊपर ये चौदह नंबर चौपाई के दूसरे चरण में दाएं बाएं शब्द प्रयोग किया और इसी के चौथे चरण में आकर के या आगो या पीछल कहा। तो क्या हुआ? धामधनी के कोई दाएं है, कोई बाएं है, कोई आगे है, कोई पीछे है, तो अपनी अपनी जगह में सब उपस्थित होते हैं। पीछे रहने वाले को कभी भी ये भाव नहीं रहता कि हमको पीछे रख दिया, हमें आगे जाना है करके फिर अपनी जमात को छोड़ करके अथवा अपनी सीमा अपनी मर्यादा को छोड़ करके वो आगे नहीं भागते हैं। इसीलिए तो कहा ना यहाँ सब इन तमाम व्यवस्थित है करके, वो तो जहां भी हो क्या है, वो तो अद्वैत है, सब आनंदित है। आगे पीछे फौज के चौपदार बड़े बांदर, दाएं बाएं मिशल अपनी फौज रखे बराबर। देखिए तो श्रीराज जी श्यामा जी सखियों के असवारी के आगे पीछे दाएं बाएं तो अन्य कई जाति के जानवरों के पशुओं के फौज है व्यवस्थित हिसाब से। अब उन सब को भी चौकदार रक्षक बनने के लिए सुरक्षा चौकीदारी होते हैं ना, तो इसके लिए कौन सेवा में उपस्थित है? कहा चौपदार बड़े बादर। बादर के जमात जो है ना, ये चौकीदारी के रूप में, सुरक्षा के रूप में सेवा में उपस्थित है। तो एक ही बादर आकर के चौकीदारी करते ऐसे नहीं, उनका भी पूरा फौज है।
तो पूरी तरह से व्यवस्थित करके, प्रबंध मिला करके वो भी अपनी जमात के साथ में, फौज के साथ में आए हैं। इसलिए कहते हैं वो भी दाएँ बाएँ मिसल अपनी। किसके मिसल? मिसल मतलब समूह, जमात। ये बादर ने भी अपनी सेवा को पूरी तरह से निभाने के लिए दाएँ बाएँ आगे पीछे सब तरफ अपनी मिसल, अपनी जमात को सेवा में उपस्थित कराया है। फौज रखे बराबर, ये बादर ने भी अपनी फौज को, अपनी जमात को बराबर सब तरफ व्यवस्थित करके वहां पर उपस्थित कराया है, व्यवस्था किया है। कई फौजें पशुअन की और कई फौजें जानवर, सुआ मैना नकीब तीन में फौज रखे मिसल पर। कई फौजें पशुअन की, कई फौज, कई जमात पशुओं के हैं और कई फौजें जानवर, कई तो जानवरों की फौज है और साथ में फिर सुआ मैना नकीब तीन में, सुआ और मैना जो है वो तो ऐसे उपस्थित होते हैं कि मानो नकीब मतलब वो बंदी जन, किसी को बंदी बना करके रखे हुए होते हैं ना, तो अपनी इच्छा से कहीं जा नहीं सकते हैं ना, तो ऐसे ही मानो कि वो सुआ मैना को किसी ने बंदी बना करके रखे हो। कहने का भाव यहाँ पर, वो अपनी सेवा से एक पल भर भी इधर उधर वो हिलते डुलते नहीं है, इतना सक्रिय है, इतना तैनात होकर के पूरी तरह से अपनी सेवा की जिम्मेदारी को निभाते हैं। और कहते हैं फौज रखे मिसल पर, सबकी जमात को अपनी अपनी जमात में एकदम सजाए हुए रखते हैं। इसका मतलब क्या है? ये सुआ मैना बिल्कुल नजर रखते ही रहते हैं। मानो वैसे तो सब अपनी अपनी हद में, अपनी अपनी सीमाना में ही रहते हैं, मानो कि कदाच अगर कोई लाइन में से थोड़ी सी भी अगर टेढ़ी मेढ़ी जैसे होने लगे ना, वो सुआ मैना तुरंत आवाज लगा देते, सबको सावधान करा देते हैं और फिर सब अपनी अपनी जगह में, अपनी अपनी लाइन में उपस्थित हो जाते हैं। देखिए तो फौज रखे मिसल पर, सबकी जमात को अपनी अपनी जगह में व्यवस्थित बनाए रखते हैं ये ऐसा। तो ये तो बहुत चालाक है, बहुत चतुर है। कई जाते देखे जवेर अरस कई भूषण, जंग करे जानवरों जो परों पर चित्रामन। अब यहाँ के पशुओं के, जानवरों के जो शरीर की बनावट, उसकी सुंदरता ये भी बता रहे हैं। कई जातें देखे जवेर, कई जाति के ये पशु पंखी जानवरों को देखिए, मानो कि इनके शरीर जबरात से ही जड़ा हुआ हो, जवेर के द्वारा ही सजे हुए हो।
आरस के भूषण, परमधाम के ही आभूषण, जबरात के द्वारा ये सुसज्जित हो तो परमधाम के पशु पंखी जानवर आदि भी आभूषण के द्वारा सुसज्जित है। जंग करे जानवरों, और ऐसे जानवर कई तरह से जंग करते हैं। जंग क्यों करते हैं? धनी को आनंद प्रदान करने के लिए। और फिर इनकी शोभा बताते हैं, जो परों पर चित्रामन, जिसके अब परों, पर में, पंख में आ, कई प्रकार के चित्रामन, चित्रकारी, नक्कशकारी डिजाइन बनाया हुआ है, अथवा वो स्वयं सिद्ध ऐसे नक्कशकारी की सी शोभा सुसज्जित है। पर जो पशुअन के सो अत्यंत शोभा लेत, कहा करे ये भूषण पशु ऐसी शोभा देता। देखिए, पर जो पशुअन के, अब पशुओं में भी जो पार लगे हुए हैं ना, वो आकाश में उड़ान भरते हैं ना, तो उसकी जो पार की शोभा को देखिए, सो अत्यंत शोभा लेता, अत्यंत शोभा लिए हुए विभिन्न प्रकार की चित्रकारी से सुसज्जित हुए वो शोभायमान है। कहा करें ये भूषण, अब उनको आभूषण पहनाया है करके आभूषण की अगर बात करें तो ये पशु जानवरों के लिए आभूषण क्या करना है, क्योंकि इनके शरीर के स्वयं सिद्ध बनक ही ऐसा है कि वो स्वयं सिद्ध ही सजा हुआ है, उसको आभूषण की कोई जरूरत ही नहीं है। पशु ऐसे शोभा देता, पशु इस तरह से शोभा देते हुए सुसज्जित है। इनो रोम की जो रोशनी सो उठता माहे आसमान, जंग करे जवेरों सो कोई सके न काहू भान। इनके शरीर में जो रोम है, इसकी रोशनी वो ऐसे उठ रहा है कि आसमान को प्रकाशित कर रहा है। सो उठत माहे आसमान, जंग करे जवेरों सो, वो जबरातों के प्रकाश के साथ में जंग कर रहा है, प्रकाश प्रकाश के बीच में जंग हो रहा है। कोई सके न काहू भान, कोई भी किसी को हटा नहीं सकते हैं, हरा नहीं सकते हैं, सबकी प्रकाश अपनी अपनी जगह में बलशाली है। एक रोम जोत आसमान में रही रोशनी भराए, तो जो एते पशु पंखी सो जोत क्यों कही जाए। देखिए, एक जानवर के शरीर के एक रोम के प्रकाश पूरा आसमान में भरा हुआ है। एक रोम जोत आसमान में रही रोशन भराए, तो जो एते पशु पंखी, इतने सारे संपूर्ण पशु पंखियों के संपूर्ण शरीर के द्वारा निकला हुआ जो प्रकाश है, ज्योति है, उसको किस तरह से कहा जाए, सो ज्योत क्यों कही जाए। फिर आगे कहते हैं, ये दिला जाने रूह सो मुख जुआ पहुँचे नाही, ये मोमिन होए सो विचार सी अपने हृदय माही। अब ये तो परमधाम की जो आत्मा है वो दिल से विचार करने पर ही इसको जान सकती है। मोक्ष से जुआ के द्वारा, शब्द के द्वारा कहना संभव नहीं है, वहाँ तक शब्द नहीं पहुँचता है। ये मोमिन होए सो जान ही, जो परमधाम की मोमिन ब्रह्म सृष्टि है तो वही जान सकती है। अपनी हृदय माहे, अपने हृदय के अंदर से विचार करने से ये जान सकते हैं, शब्द में कहने से ये समझना अथवा समझाना संभव नहीं है। सो भूषण जो अरस के सब पहरे मन चाहे, श्रृंगार किया सब लश्करे, ये देखो मन ल्याए। देखिए वो असवारी के जो साधन रूप पशु पंखी जानवर है ना, वो भी ऐसे ही नहीं आते हैं, परम धाम के आभूषणों के द्वारा सुसज्जित होकर के आते हैं। पहले तो कहा उनके शरीर में ही वो स्वयं सिद्ध आभूषण की सी शोभा है, होने पर भी फिर भी वो आभूषणों से श्रृंगारित होकर के आते हैं। अब राज्य श्यामा जी सखियां तो वस्त्र आभूषणों से श्रृंगारित होते ही हैं, सुसज्जित होते ही हैं। ये पशु पंखी जानवर जो असवारी के साधन रूप है और भी जितने भी फौज में हैं, ये सब भी सो भूषण जो अरस के परमधाम के जो आभूषण है, सब पहरे मन चाहे, जो जिसको पसंद है मन चाहे हिसाब से पहनते हैं, अथवा धनी को जैसा पसंद हो वैसा पहनते हैं, मन चाहे। श्रृंगार किया सब लश्करे, सब लश्करे मतलब सब। अब श्रृंगार में भी ऐसा होता है, वो जुत्थपति जो होते हैं ना, सेनापति, उसका कुछ अलग सा निशानी वाला श्रृंगार होता है, कुछ विशेष होता है। और बाकी फिर हर फौज में सबके एक प्रकार के समान श्रृंगार होते हैं। तो लश्करे कहने से वो सेना अथवा उनकी सारी जमात के सब श्रृंगार है। ये देखो मन ल्याए, अंतर मन से इसको देखिए और हृदय में धारण करिए। एक जरे जिमी की रोशनी सो ढांपे कई कोट सूर, तो जिमी पहाड़ मोहलन को सब कैसा होशी नूर। जब ये नूर के विषय में बात चल रही है तो फिर प्राणनाथ जी कह रहे हैं, एक जरे जिमे की रोशनी, परम धाम की जमीन की जरा सा एक छोटी सी बालों के कण के प्रकाश को देखें, वो प्रकाश भी सो ढांपे कई कोट सूर, करोड़ों सूर्य के प्रकाश को वही एक बालों के कण का प्रकाश ही ढांक रहा हो, ऐसा प्रतीत होता है। तो फिर परमधाम के पहाड़ महल ये सब के प्रकाश को सब कैसा होसी नूर, ये सब महल मंदिरों के पहाड़ों के प्रकाश कैसा होगा, उसको किस तरह से कहें।
बन जंगल या जिमी, एक दुजे से प्रकाश, विचार देखो ए मोमिनो, नूर कैसा भया आकाश। तो जमीन के, पहाड़ के, महल के प्रकाश के साथ में वन जंगल या जिमी, परमधाम के संपूर्ण वन जंगलों के प्रकाश हो या तो फिर जमीन के प्रकाश हो, एक दूजे से प्रकाश, एक से दूसरे और बढ़कर के प्रकाशित है, एक से दूसरे में और ज्यादा तेज है। विचार देखो ये मोमिनो, हे ब्रह्म सृष्टि सखियां, इसको विचार करके सहूर करके देखिए, नूर कैसा भया आकाश। आसमान की तरफ एक बार देखिए और विचार करिए तो वहां पर नूर का भंडार कैसा हुआ होगा। ये नूर बन जिमी लश्कर, कहा कहो रूहों रोशन, और तखत जो हक का तुम विचार देखो मोमिन। रोशनी यानी कि प्रकाश के ऊपर सहूर हो रहा है। तो देखिए, तो परमधाम के एक जरा सा बालू के कण की प्रकाश को कहा, फिर उसके बाद जमीन, पहाड़, महल के प्रकाश को कहा, फिर जंगल, जमीन के प्रकाश को कहा, उसके बाद फिर कहते हैं ये नूर बन जिमी लश्कर, सारा परमधाम की जमीन के वन के प्रकाश ही इतना प्रकाशित है, इतना शक्तिशाली है। तो फिर कहाँ कहो रूहों रोशन, रूहों यानी कि परमधाम के ब्रह्म प्रियाओं के अंग अंगों से निकले हुए, उनके वस्त्र आभूषणों से निकले हुए रोशनी प्रकाश को मैं किस तरह से कहूँ। फिर जब सखियों के वस्त्र आभूषण अथवा अंग अंग के प्रकाश ही अगर ऐसा है तो फिर हक का श्रीराज जी महाराज जिस तखत में विराजते हैं ना, वो तखत के प्रकाश को मैं किस तरह से कहूं। तो कहते हैं और तखत जो हक का, हक का जिस तखत में सिंहासन में विराजते हैं उस तखत के प्रकाश को तुम विचार देखो मोमिनो, विचार करके सहूर करके विवेक से देखिए, चिंतन करिए हे ब्रह्म सृष्टियां। अब नूर बिलंद जो हक का, ले उठ्या सबका नूर, बन जिमी आकाश सब ये देखो एक जहूर। फिर नूर बिलंद जो हक का, जब तखत का प्रकाश ही ऐसे है तो फिर नूर प्रकाश मतलब बिलंद श्रेष्ठ जो हक का, श्रेष्ठ का मतलब अक्षरातीत धामधनी ही तो परम धाम की सर्वश्रेष्ठ है। तो कहने का अर्थ प्रियतम धामधनी श्री राज्य के अंग अंग से निकले हुए नूर, उसको किस तरह से कहा जाए? ले उठ्या सबका नूर, सब के प्रकाश को लेकर के ये अक्षरातीत धामधनी के नूर, धामधनी के प्रकाश प्रकाशित हो रहा है। वन, जिमी, आकाश सब, वन में, जमीन में, आकाश में सब तरफ देखिए, ये देखो एक जहूर, एक अक्षरातीत धामधनी श्री राज्य के प्रकाश ही सब तरफ प्रकाशित हो रहा है। अब फिर वसवारी के साधन रूप पशु जानवरों की शोभा को बता रहे हैं। देखिए, आगों केसरी कोतल अति खूबी ले खेलत, बाघ चीते घोड़े हाथी नट ज्यो नाचत। आगों केसर कोतल, कोतल शब्द का अर्थ यहाँ पर सजा हुआ। सबसे आगे केसरी बिल्कुल अच्छी तरह से सजाया हुआ वो केसरी अति खूबी ले खेलत, अत्यंत खूबी लिए हुए, शोभा लिए हुए खेल रहे हैं, अपनी कला को दिखा रहे हैं। फिर बाघ, चीते, घोड़े, हाथी, ये सब क्या करते हैं? नट ज्यों नाचत, जैसे कि वो नृत्य अंगना हो ऐसे ही नाचते हैं। हाथी भी नाचते हैं, घोड़े भी नाचते हैं, चीते भी नाचते हैं और बाघ भी नाचते हैं। कैसे नाचते हैं? नट ज्यों नाचत। अब्बल हार केसरीन की, दूजा हार बागन, हार तीसरी स्याह गोश की, चौथी हार चीतन। देखिए, जब सैर के लिए जाते हैं ना, तो किस तरह से हार कतार में सज करके आगे बढ़ते हैं। तो कहा अब्बल हार केसरी न की, सबसे पहले किसके जमात के हार होते हैं, लाइन होते हैं, हार मतलब लाइन, केसरी न की। और दूसरे हार में बागन, बाघ के हार दूसरे हार में दूसरे लाइन में उपस्थित है। फिर हार तीसरे स्याह गोश की, देखिए तो बाघ के हार के पीछे पीछे तीसरे हार में स्याह गोश। चौथी हार चीतन, चीते की हार जो है वो चौथी हार में है। फिर और भी जाति के यहाँ नाम बता रहे हैं, दीप, सुअर, रोज, रिछड़े, बैल, सांभर, मृग, मेड़, हार, अरन, बकर, कुकर, फील, गिलम, घोड़े, गैड़। ये 29 नंबर चौपाई में जितने भी शब्द आए हैं ना, ये सब अलग अलग जाति के पशु जानवरों के नाम है।
केसरी कुवत ज्यादा कहीं निपट अति बलवान, ये ख्वाब दिखाया तीन वास्ते करने अरस पहचाना। अब इन सब में से मानो केसरी कुवत ज्यादा कही, केसरी के कुवत यानी कि ताकत बल सबसे ज्यादा हो, ऐसा कहा है। निपट अति बलवान, निश्चय रूप में ही यह केसरी जो है ना, ये बहुत ही बलवान है। अब इतना कहने के बाद फिर ये तीस नंबर के तीसरे चरण और चौथे चरण में कहते हैं, ये परम धाम के केसरी अथवा अन्य भी जो भी बलशाली जानवर पशु आदि है, इनके बल को समझाने के लिए ही ये ख्वाब संसार बना करके दिखाया गया है। तो ये ख्वाब संसार के अंदर भी ये केसरी बाघ ऐसे जो बलवान जो जानवर पशु आदि है ना, इनके बल को देखिए, फिर उसी के द्वारा सहूर करके विचार करके देखिए कि परमधाम में इन सब के बल कैसा होगा। ये ख्वाब दिखाया तीन वास्ते, तीन वास्ते मतलब किन वास्ते? परमधाम के इन बलशाली पशु जानवरों की शक्ति सामर्थ्य को समझाने के लिए, कारणे अरस पहचान, परमधाम की पहचान करने के लिए, मतलब वहां की वो शक्ति सामर्थ्य बल को समझने के लिए, समझाने के लिए। केसरी कुवत कूदते गरजत बिना हिसाब, बिना मन आवे आसमान में ऐसी उठक सिताब। केसरी कुवत कूदते, केसरी जब कूदते हैं ना अपनी शक्ति को लेकर के, कुवत मतलब शक्ति, ताकत, बल को लेकर के जब कूदते हैं तो वो गरजते हुए, आवाज लगाते हुए कूदते हैं, तो गरजत बिना हिसाब, गरजत मतलब वो केसरी गर्जना करना, आवाज लगाना। अब वो आवाज की अगर बात करूं तो वो बिना हिसाब है, ऐसे बहुत ज्यादा आवाज आता है उसका कोई हिसाब ही नहीं है। बिना मन आवे आसमान में, मानो कि वो ऐसे आसमान में उसका मतलब गर्जना ध्वनि फैल गया हो, ऐसी उठका सिताब, सिताब मतलब इतनी जल्दी इतने जोर से वो आवाज विस्तार हो जाता है कि पूरा आसमान में चारों तरफ उसकी आवाज गर्जना गरज रहा हो, प्रतिध्वनि हो रहा हो। ये गिनती बेशुमार है और बोलत मिलकर जब गरजत अरस अंबर जिमी बाला देत दिखाई तब। देखिए एक केसरी जब गरजते हैं ना तो आसमान तक उसका ध्वनि चला जाता है। तो फिर कहते हैं ये गिनती बेशुमार है। क्या? और बोलत मिलकर जब सारे एक साथ में मिलकर के जब बोलते हैं, मतलब आवाज लगाते हैं ना, तो फिर कैसा आवाज निकलता होगा? ये तो बेशुमार है, गिनती कर नहीं सकते, उसको शब्द में बता ही नहीं सकते। गरजता अरसा अंबर जिमी, सब एक साथ में मिलकर के गरजते समय तो उसकी ध्वनि से पूरा अंबर जिमी, परमधाम के आसमान जिमी, सब तरफ गर्जना हो रहा है। बाला देत दिखाई तब, तब जाकर के उन केसरी के और जो भी इस तरह से गरज रहे हैं उनकी बल ताकत दिखाई देता है अथवा पता चल जाता है। शब्द केसरी जब काढ़ ही अंबर जिमी रहे गाज, पड़घा उठे पृथ्वी पर्वतों उठे उन थे अधिक आवाज। देखिए तो जब केसरी आवाज निकालते हैं ना, शब्द केसरी जब काढ़ ही मतलब शब्द काटते हैं, निकालते हैं, आवाज निकालते हैं, अंबर जिमी रहे गाज, अंबर जिमी आसमान धरती सब तरफ गाज मतलब गर्जना होता है, आवाज फैल जाता है। और उस आवाज की पड़घा, पड़घा मतलब प्रतिध्वनि, उठे पृथ्वी पर्वतों, वो परमधाम की जमीन रूपी पृथ्वी और पर्वत, वो पहाड़ों में सब तरफ उस आवाज की प्रतिध्वनि उठता है। और वो प्रतिध्वनि में भी इतना ज्यादा आवाज है, मानो कि वो केसरी गरजते समय जितना आवाज था ना, वो प्रतिध्वनि के रूप में आया हुआ आवाज उससे भी और ज्यादा आवाज हो, ऐसा प्रतीत होता है। कहा उठे उन थे अधिक आवाज, उन थे मतलब कि न थे, केसरी गरजते समय जितना आवाज आया था वो पड़घा प्रतिध्वनि पृथ्वी पर्वतों में पड़ करके जो आया हुआ आवाज है ना, वो उससे भी और अधिक ऐसा लगता है। क्यों कहो बल बागन को, ये जो ख्वाब में ऐसे जोर, देह छोटी बड़ी कुवत देत फीलों मद तोर। देखिए ये चौंतीस नंबर चौपाई में जो भाव आया है, इसी के लिए मैं पहले भी एक दो बार संकेत किया था। बाघ की शक्ति को तो देखिए यहाँ पर आए तो आपका क्या हाल होगा। स्वप्निक जगत में है फिर भी उसकी शक्ति को देखिए ऐसा करके। तो यहाँ देखिए प्राणनाथ जी उसी भाव को चौपाई में ही सीधा बता रहे हैं, क्यों कहो बल बाघ न को, ये बाघ की बल को मैं किस तरह से कहूं, कहाँ के बाघ को, परम धाम की बाघ तो है ही, लेकिन यहाँ दूसरे चरण में देखिए प्राणनाथ जी कहाँ के बाघ की बल की बात कर रहे हैं। ये जो ख्वाब में ऐसे जोर, ये ख्वाब संसार के बीच में जो बाघ है ना, उसके बल को देखिए तो कितना जोरदार बल है, शक्ति है, सामर्थ्य है। तो जब ये ख्वाब संसार के बाघ में इतना बल है तो फिर परमधाम के बाघ का बल, सामर्थ्य कैसा होगा? देह छोटी बड़ी कुवत। देखिए तो ये बाघ की विशेषता, देखने में देह तो छोटी है परंतु बड़ी कुवत, कुवत मतलब सामर्थ्य, बल इतना ज्यादा है, देह छोटी बड़ी कुवत। देखने में देह छोटा है लेकिन सामर्थ्य बल इतना भयंकर है, इतना ज्यादा है। कितना ज्यादा है? कहा देता फीलो मद तोर। फील के मद है ना, हाथी के मद। अब हाथी तो अब देह में भी बड़ा होता है और उसके पास बल भी बहुत ज्यादा होता है करके हाथी के पास जो मद होता है ना, बाघ देह में छोटे हैं लेकिन इसके पास इतना कुवत है, इतना बल है, सामर्थ्य है, हाथी के बल को उसके मद को तोड़ देते हैं। ऐसी विशेषता रखता है ये बाघ, ऐसा है। फिर आगे कहते हैं बोलत बाघ विस्तार के। अब ये बाघ जब गरजता है, बोलत मतलब आवाज निकालता है, तो इसकी आवाज इतना विस्तार होता है, इतना गरजता है, सब मिल एक ही शोर। अब एक बाघ गरजते समय क्या हाल होता है, उसके ऊपर सब मिल करके एक स्वर में जब गरजते हैं ना, गरजे सेती जानिए। जब ये गरजते हैं ना, इसकी आवाज सुनने से तब पता चलता है कि इनो अंगों का जोर, इसके अंग में कितना जोर है, कितना बल है, कितना ताकत है। जब ये गरजता है तब जा करके पता चलता है। फिर आगे कहते हैं छनछे का देखे छेला चिते जुगत जल्दी जोर, काहिली ना अंग कबहो होत नहीं मन मोर। छनछेक, छनछेक मतलब चंचलता। देखे छेल चीते, किसके? अब चीते के विषय में बात कर रहे हैं। ये चीते की जो चंचलतापन है ना, उसको देखिए। जुगत जल्दी जोर, इसकी युक्ति और इतनी मतलब इसमें ये चंचलता है तो हर जगह में ये जल्दीबाजी करते ही है, इतनी जोरदार है। काहिली ना अंग कबहो, काहिली मतलब सुस्तीपन, आलसीपन। इनमें कभी भी वो सुस्तीपन नहीं होता है, आलसीपन नहीं होता है। होत नहीं मन मोर, इसके मन कभी भी मोर मतलब मलिन नहीं होता है। जब मल मनी, जब मन मलिन होता है तब मन में सुस्तीपन आता है, तो शरीर भी सुस्ती होता है ना। तो जब मन ही मलिन नहीं है तो मन में जब कभी भी सुस्तीपन नहीं आता है तो फिर शरीर में भी कभी भी, अ, तो शरीर में भी कभी भी सुस्तीपन नहीं आता है।
तो ये चीते की विशेषता बताए। फिर आगे कहते हैं अश्व आगों अति बड़े असवारी के सिरदार, शीर ऊंचे गर्दन थाभत थम्बक थम्बक थई कार। अब घोड़ा, अश्व अश्व है ना, अश्व घोड़ा है, तो ये आगों अति बड़े, ये जो घोड़ा आगे सामने में ये अति बड़े हैं, असवारी के सिरदार। अब ये घोड़ा असवारी के सिरदार है। देखिए पहले हाथी की जब बात आ रही थी तो तब प्राणनाथ जी ने हाथी को भी असवारी के ये सिरदार करके कहा था। फिर यहाँ पर अश्व की बात चल रही है तो ये परमधाम में असवारी के लिए सादर रूप में ये सबसे सिरदार है। और ये जो अश्व है ये कैसा है, कहा शीर ऊंचे, इसका शीर कभी भी ऊंचा होता है। अश्व घोड़ा जब दौड़ते हैं चलते हैं ना तो इसका शीर ऊंचा ही होता है। और ये गर्दन, ये शीर के ये नीचे का ये गर्दन का भाग वो थामत, ये बिल्कुल सक्रिय है। थमक थमक थई थई थमक थमक थई कार, मतलब वो चलते समय इसका ये गर्दन किस तरह से थम थम करते वो हिलते हैं, उसकी एक शोभा है ये थामत थमक थमक। ये तो अब कैसे शब्द में कहे, अब घोड़ा चलते समय देखिए तब पता चलेगा उसकी ये गर्दन की शोभा, चलते समय ये हिलने की वो थैथीकार शोभा उसके लिए बताया गया है। जब बोलता बदन विकासे, जब ये अश्व बोलते हैं, कैसे बोलते हैं, बदन विकासे मतलब पूरा शरीर को फैला करके खोल करके जब जोर से आवाज निकालते हैं ना, होत सब हेहंकार, सब तरफ हाहाकार मच जाता है, मतलब सब तरफ इसकी आवाज प्रकाशित होता है, ध्वनि गूंजता है। दसों दिशा सब गरजता। अब देखिए ये अश्व की आवाज भी दसों दिशा सब तरफ गरजता है। पड़ता सभी पुकार, सब तरफ पुकार पड़ता है, मतलब सब तरफ इनकी आवाज पहुंच जाता है। शब्द फील जब काढ़ ही, अब फिर आ गए हाथी, मैं भी कहाँ कम हो, तो हाथी आकर के फिर शब्द निकालने लगे, गरजने लगे। तो गरजता जंग गंभीर, ऐसे जंग जोर से गंभीर आवाज में गरजता है। जिमी पहाड़ वन गाजत, पूरा जमीन पहाड़ वन सब तरफ गर्जना हो रहा है। और सैन्या सोहे सूरधीर, और ये सेनाओं में सबसे सुरधीर ये इस तरह से उपस्थित हुए हैं, सजाए हुए हैं अथवा सुशोभित है। तो ये भी इस तरह से अपनी आवाज से पूरा परमधाम को ही गुंजयमान करता है। यो कई जाते पशुअन की कई खूबी बल कहो केता, अपार बल खूबी अरस की नाही जुआ माफक एता। अब कुछ नाम लिया और सबका नाम और सबकी आवाज़ तो कहाँ तक वर्णन करें, इसलिए कहते हैं यों कई जाति पशुअन की। इसी तरह से अन्य भी कई जाति है पशुओं के। कई खूबी बल कहूँ केता, उनकी कई प्रकार की खूबी है, कई बल है, उसको मैं कहाँ तक शब्द में वर्णन करूँ। अपार बल खूबी अरस की, सब जाति के अलग अलग पशुओं के अपार खूबी है, अपार बल है ये परमधाम की पशुओं के। ना ही जुआ माफक एता, ये जुआ माफक मतलब शब्द में जुआ के द्वारा कहना जितना संभव है उतना ही इसके हिसाब नहीं है। तो ये तो शब्द से परे हैं, ना ही जुआ, जुआ से कहना संभव नहीं है, जितना संभव हुआ उतना कहा, लेकिन ये सब विस्तार से कहा नहीं जा सकता है। कई जाते हैं जानवर, चलते आगों उड़त, कई लेवे गुलाटियां अनेक खेल खेलत। अब जानवर को देखिए, कई जाति के जानवर है, चलते आगों उड़त, कोई आगे चल रहे हैं, कोई उड़ते हैं। कई लेवे गुलाटियां, कोई तो फिर गुलाटियां लेते हुए चल रहे हैं, गुलाटियां खा रहे हैं। इस तरह से अनेक खेल खेलता, अनेक प्रकार के खेल खेलते हैं, अपनी अपनी कला को प्रदर्शन करते हैं। छोटे छोटा या बड़े बड़ा खेल दिखावे सब, सब सुख तब ही पावही धनी को रिझावे जब। अब देखिए इनकी विशेषता, छोटे छोटे जो जानवर है अपने ही प्रकार से, और बड़े बड़े जो जानवर है पशु है वो अपने ही प्रकार से सब खेल दिखावे, सब सब अपने अपने प्रकार से खेल दिखाते हैं। सब सुख तब पावही, खेल तो दिखाते हैं परंतु सब कोई तब सुख का अनुभव करते हैं, सुख को प्राप्त करते हैं जब धनी स्वयं उनके खेल को, उनकी कला को देख करके प्रसन्न होते हैं। धनी को रिझावे जब, जब धाम धनी श्री राज जी को प्रसन्न कर पाए तो ये सब प्रसन्न होते हैं, सुखी होते हैं। कई मुख वाणी उचरे, तान मान गुण गान, आठों जाम करत है सुंदर ध्यान बयान। अब ये पशु जानवर आदि कई मुख वाणी उचरे, कई प्रकार से मुख से वाणी उच्चारण करते हैं, धनी के गुण को गाते हैं। तान मान गुण गान, एकदम तान में धनी के गुण को गाते हैं, शोर साधते हुए, राग आलापते हुए। आठों जाम करत है, आठों जाम, आठों प्रहर ऐसा ही करके धनी के गुण को गाते रहते हैं और साथ में आठों जाम सुंदर ध्यान बयान, धनी के ध्यान करते हैं, धनी के बयान करते हैं, धनी के गुण को गाते हैं। इसी तरह से ही उनके आठों जाम आठों प्रहर समय व्यतीत होता है।
नैना नीके चोच शोभित मीठी जुआ मुख बाण, खुशबोए गुंजे कई भंवरे कई तिमर अलापे तान। अब इनके चोंच की बनावट, नयन की सुंदरता ये बता रहे हैं। देखिए, नयन नीके, नयन बहुत ही नीके, अच्छा है, सुंदर है। चोंच शोभित, चोंच अत्यंत सुशोभित है, सुंदर है। मीठी जुआ मुख बाण, और इनके मुख से, जुआन से जब वाणी उच्चारण होता है ना, इतनी मीठी है, इतनी मधुर है। फिर कहते हैं खुशबुएं, इनमें खुशबू भी है, सबसे सुगंध विस्तार होता है। गुंजे कई भंवरे, भंवरों के द्वारा कई खुशबू और उनकी गुंजायमान आवाज विस्तार हो रहा है। कई तिमर अलापे तान, कई तिमर भी कई तरह से तान राग अलापते हैं, धनी के गुण को गाते हैं। आसमान छाया पंखियों सब खूबी दिखावत, आप अपनी साधना सब खेल की साधत। अब पंखीगण, उनमें तो स्वयं सिद्ध उड़ने की कला है, तो सब मिल करके आसमान छाया पंखियों, पंखी में आ, मतलब पूरा पंखी आसमान में छाया हो। आसमान की तरफ देखने से ऐसा लगता है कि पूरा आसमान पंखी के द्वारा ही भरा हुआ हो। इस तरह से वो अपनी कला को साधते हैं। सब खूबी दिखाओ तो सब अपने अपने प्रकार से खूबी कला कौशलता को दिखाते हैं, प्रदर्शन करते हैं। आप अपनी साधना, अपनी अपनी साधना है ना, अब अपनी कला को जिस तरह से साधा है, आसमान में उड़ करके वहीं पर अपनी कला को प्रस्तुत करते हैं, साधते हैं। सब खेल कई साधत, कई प्रकार के खेल खेल करके साधते हुए अपनी कौशलता को प्रस्तुत करते हैं और इस तरह से धनी को रिझाते हैं। बिना हिसाबे बाजंत्र पड़े एक ताली घोर, जिमी अंबर सब गाजत ये जुगत शोभा जोर। फिर देखिए, पहले भी वो पशु के फौज, जानवरों के फौज बाजा बजाते हैं, ऐसा आया था ना। तो ये बाजा जब बजता है तो फिर बाजा की जो आवाज़, उसकी प्रतिध्वनि, वो भी परम धाम में सब तरफ गुंजयमान हो रहा है। बिना हिसाबे बाजंत्र, अब वाद्य वादन की यंत्र बाजंत्र इतने सारे बज रहे हैं, उसका कोई हिसाब ही नहीं, कहाँ तक नाम ले। पड़े एक ताली घोर, मानो कि एक ताली, एक ताल में पूरा घोर, उसकी जो भयंकर ज्यादा आवाज निकल रहा हो।
जिमी अंबर सब गाजत, उसकी जो आवाज के द्वारा जिमी जमीन अंबर आसमान सब तरफ गर्जना हो रहा है, आवाज फैल रहा है। ये जुगत शोभा जोर, इनकी युक्ति और इसकी शोभा जो है बहुत ही जोर, बहुत ही ज्यादा है। बाजे सब बजा वही बंदे बादर बलवंत, वो तो आप ही बाज ही पर ये सेवा न छोड़त। देखिए बाजे सब बजा वही, सब प्रकार के बाजे बजाते हैं। कौन बजाते हैं? बादर बजाते हैं। तो बादर कितने सारे सेवा कर रहे हैं देखिए तो, वो पूरी तरह से असवारी के समय में चौकीदारी की तरह ये सब तरफ से व्यवस्था करने वाले भी ये बादर है। और फिर बाजा बजाने की सेवा में भी वही तैनात है। फिर रंगमहल के लीला में जो अष्टप्रहर की लीला प्रसंग चर्चा हुई तो वहाँ पर भी हम चर्चा कर रहे थे। जब सखियाँ वन में साग पान आदि सामग्री लेने जाते हैं तो वही चांदनी चौक में खड़े होकर के वो सामग्री डालने के लिए जो टोकरी लेके चले जाते हैं। सखियाँ जब उसमें साग पान आदि सामग्रियाँ भरते हैं तो वही उठा करके फिर सिर के ऊपर लेकर के तो चांदनी चौक तक आ जाते हैं। तो बादर की सेवा देखिए, सब अपने अपने प्रकार से सेवा कर रहे हैं। यहाँ बादर का नाम आया तो मुझे वो याद आई तो बता दिया। अब फिर कहते हैं ये बादर वो बाजा बजाते हैं ना, तो इसका मतलब ये बाजा को बजाना पड़ता है तब बजते हैं, ऐसी बात नहीं। वो बाजा को वास्तव में देखे तो बजाने की कोई जरूरत ही नहीं है, बाजा भी चैतन्य है तो वो स्वयं बज जाते हैं। तो स्वयं बजने पर भी फिर बादर अपनी तरफ से वो सेवा छोड़ना ही नहीं चाहते हैं ना, इसलिए वो खुद बजाते हैं। तो कहा वो तो आप ही बाज ही, वो तो मतलब क्या, ये वाद्य वादन का यंत्र जो बाजे हैं ये आप ही स्वयं बज जाते हैं। हम्म, पर ये सेवा न छोड़ता, ये मतलब ये बादर जिसके ये बाजा बजाने की सेवा है वो सेवा नहीं छोड़ते हैं, इसलिए वो खुद बजाते हैं। बाजे आपे चलही पर पशु सेवा को उठाए, इन बखत खूबी कहाँ कहूँ ये कहे न सके जुआए। अब आप लोग कहेंगे कि खाली बादर ही ये बाजा बजाते हैं, ऐसा कहेंगे करके प्राणनाथ जी ने यहाँ फिर से बता, और भी पशु बाजा बजाते हैं, सेवा करते हैं। तो बाजे आपे चल ही, वो बाजा स्वयं खुद चल करके बजते हैं, आवाज देते हैं, पर पशु सेवा को उठाए, पशु अपनी तरफ से सेवा उठाना चाहते हैं, सेवा करना चाहते हैं, इसलिए वो पशु वो बाजे को बजाते हैं। इन बखत खूबी कहाँ कहूँ, इस समय की ये खूबी, ये शोभा को मैं किस तरह से शब्द में कहूँ, ये कहे न सके जुआए, इसको मैं जुआए शब्द के द्वारा कहा नहीं जा सकता हूँ अथवा कह नहीं सकता हूँ।
आगों पीछों सैन्या चले, खूबी देत बराबर, जो दाएँ बाएँ मिसले, कोई छोड़े ना क्यों ये कर। तो अब जब सैर के लिए चलते हैं ना, तो धामधनी के आगे पीछे इनके कई सेना चल रहे हैं। आगों पीछों सैन्या चले, खूबी देत बराबर, सब तरफ से सब तरफ बराबर खूबी शोभा दिए हुए हैं। जो दाएँ बाएँ मिसले, दाएँ बाएँ चलने वाले जो जमात है ना, वो अपनी अपनी प्रकार से सब तरफ चल रहे हैं। कोई छोड़े ना क्यों ये करा, कोई भी अपनी अपनी जमात, अपनी अपनी लाइन, अपनी ये सेवा को छोड़ते नहीं है। असवारी सभी स्वभावत मिसल अपनी जान, हर जाते फौज अपनी बाँध के चले सब समान। अब असवारी के समय में देखिए, सभी स्वभावत, सब असवारी अपनी अपनी प्रकार से सुशोभित होकर के चल रहे हैं। मिसल अपनी जान, अपनी अपनी मिसल, अपनी अपनी जमात को जान करके, पहचान करके, एक फौज के अथवा एक जमात के जो है ना, वो दूसरे जमात में जा करके वहाँ पर नहीं चलते हैं। अपनी अपनी जमात को, मिसल को पहचान करके, जान करके अपनी ही जमात के साथ में, फौज के साथ में चलते हैं। हर जाते फौज अपनी बाँध के, अपनी अपनी फौज को बाँध करके, बाँध करके मतलब सब समूह बाँध करके, सजा करके, तैयार करके हर जाति के फौजें चले सब समान, सब समान रूप से चलते हैं, धनी के साथ में सैर के लिए जाते हैं। तो इस तरह से पचास नंबर चौपाई तक हुआ। अब ये सैर तो चलता ही रहता है, लेकिन समय भी चल करके आगे निकलता जा रहा है, इसलिए अब ये प्रकरण में तो पूरा सौ चौपाई है, तो पचास तक तो हुआ, बाकी फिर अगले बैठक में चर्चा करेंगे। तो अभी के लिए चौपाई दोहरा करके यहीं पर विश्राम करते हैं। असवारी सवे स्वभावत, मिसल अपनी जान, हर जाते फौज अपनी बाँध के, चले सब समान, चले सब समान। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।